नमस्कार दोस्तों, मैं उदय लाड फिर एक बार स्वागत करता हूं आप सभी का चहीते चैनल इंडियन मुर्गी पालन पर। वीडियो देखने वाले हर किसान भाई और मुर्गी पालक भाई का आज के वीडियो में तहे दिल से बहुत बहुत स्वागत। दोस्तों, थंबनेल देखा, टाइटल पढ़ा। हाँ दोस्तों, दुनिया का सबसे बेहतरीन व्यवसाय है मुर्गी पालन का। दुनिया की सबसे बेहतरीन ब्रीड है दोस्तों देसी मुर्गी। आज देसी मुर्गी पालन का यह व्यवसाय घर घर तक पहुंच चुका है। इस व्यवसाय के माध्यम से कितने बेरोजगार युवा युवती, दिव्यांग विकलांग व्यक्तियों के साथ साथ आज वयस्क आबादी के सदस्यों को भी इस व्यवसाय के माध्यम से रोजगार प्राप्त हो रहा है। इस व्यवसाय ने लाखों का मुनाफा कमाने का रास्ता खोल दिया है। इस कारणवश कितने बेरोजगार युवा युवती, दिव्यांग विकलांग व्यक्ति इस व्यवसाय को करियर के ऑप्शन के तौर पर चुनना चाहते हैं। ऐसी परिस्थितियों में आपको भी देसी मुर्गी पालन करना है और इस व्यवसाय के माध्यम से लाखों का मुनाफा कमाना है, क्योंकि आप सभी को पता है कि दुनिया का सबसे बेहतरीन व्यवसाय जो देसी मुर्गी पालन का है, इसमें सबसे कम जमा पूंजी, सबसे कम जगह और सबसे कम अनुभव भी हो तो भी आप बेरोजगार हो, दिव्यांग हो या वयस्क आबादी के सदस्य हो, आसानी से लाखों का मुनाफा प्राप्त कर सकते हो। लेकिन सच में आपको देसी मुर्गी पालन के इस व्यवसाय के माध्यम से यदि लाखों का मुनाफा प्राप्त करना है तो आपको आधुनिक तंत्र यानी चूजे निकालने वाली मशीन यानी इनक्यूबेटर का इस्तेमाल करना होगा। जब तक आप देसी मुर्गी पालन के इस व्यवसाय में इनक्यूबेटर का इस्तेमाल नहीं करोगे तब तक आपको लाखों का मुनाफा इस व्यवसाय के माध्यम से कभी भी प्राप्त नहीं होगा, क्योंकि सस्ता चूजा घर पर तैयार करना आज देसी मुर्गी पालन के व्यवसाय की नींव है। और जब तक आप नींव मजबूत नहीं करोगे तब तक आप कभी भी इस व्यवसाय के माध्यम से लाखों का मुनाफा प्राप्त कर नहीं पाओगे। लेकिन दिक्कत कहाँ पर आती है कि चलो हमने चूज़े निकालने वाली मशीन ली, चूज़े निकाल भी दिए, लेकिन इन चूज़ों को आगे चल के फिर किस प्रकार से दिया जाता है हमें पता नहीं होता है। ऐसी परिस्थितियों में दोस्तों फिर किस प्रकार से दिया जाता है यह आपके मन का है सबसे बड़ा सवाल। ये सवाल क्यों आता है कि हमें झंझट लगती है कि चूज़ों को बड़ा करे, ये फिर दे, वो फिर दे। लेकिन सबसे महत्वपूर्ण बात आपको समझाता हूँ कि देखिए, मैंने part one, part two, part three upload किए हैं कि जहां पर मैंने बताया है कि पहले एक से लेकर पंद्रह दिनों तक चूज़ों को क्या फीड देना है, पंद्रह से लेकर तीस दिनों तक पार्ट टू में बताया चूज़ों को फीड क्या देना है, पार्ट थ्री में बताया गया है कि इकतीस से साठ दिनों तक क्या फीड देना है। आज के इस पार्ट में मैं आपको बताऊंगा कि इकसठ से लेकर नब्बे दिनों के जो चूज़े होंगे, तीन माह के जो चूज़े होंगे, उनको वहाँ किस प्रकार से फीड देना है ताकि आपका फीड का खर्चा यहाँ पर ना बढ़े, आपका फीड का खर्चा नियंत्रण में रहे और आपको बहुत अच्छा पोषण वहाँ पर जो है आपके चूज़ों का मिले, ताकि आपको आगे चल के अंडों का उत्पादन बढ़िया मिले, उनका वज़न भी वहाँ पर बढ़ जाए। तो तीसरे माह के चूज़ों को इकसठ से नब्बे दिनों के दरमियान किस प्रकार से फीड मुहैया किया जाता है और ऐसी कौन सी वह मेथड है कि जिससे आपका फीड का खर्चा भी घटेगा और आपकी आमदनी वहाँ पर सौ प्रतिशत बढ़ जाएगी, ये सभी बातें आपको जाननी है ना, तो इसलिए यह वीडियो शुरुआत से लेकर अंत तक देख लीजिए। पसंद आ जाए तो ज़रूर लाइक कर दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा किसान भाई और मुर्गी पालक भाइयों तक यह वीडियो पहुंचाने के लिए शेयर कर दीजिए। शेयर करने के लिए आप personal WhatsApp number, WhatsApp group, Telegram group, Facebook, Instagram, Snapchat, इन सोशल मीडिया के साधनों का इस्तेमाल करते हुए लिंक को शेयर कर दीजिए। लिंक को शेयर करते हुए एक बात की जानकारी रखिए कि आपके जैसे बहुत सारे युवा युवा युवतियों को वहाँ पर जो है वीडियोज़ की आवश्यकता है, इसलिए बहुत सारे व्हाट्सएप ग्रुप में भेज दीजिए। रहा होगा आपका सब्सक्राइब करना तो आप सभी किसान भाइयों, मुर्गी पालक भाइयों से हाथ जोड़कर मैं अनुरोध करता हूं। दोस्तों, आप सभी को मैंने अपना माना है और आखिरी सांस तक मानता रहूंगा। यदि आप भी मुझे अपना और घर का सदस्य मानते हो तो कृपया यहाँ पर सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्राइब करने के लिए इस वीडियो के दाईं तरफ निचली साइड में आ जाइए, वहां पर आने के बाद दिखाई देने वाले लाल रंग के सब्सक्राइब के निशान को टच कर दीजिए। उसके बाद कलर चेंज हो जाएगा, बगल में घंटी आएंगे, इस घंटी को टच करते हुए ऑल इस नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिए ताकि आने वाला हर वीडियो आपको समय समय पर मिलता रहेगा। तो देखिए दोस्तों, दुनिया का सबसे बेहतरीन व्यवसाय है मुर्गी पालन का और इस व्यवसाय के माध्यम से आपको कमाना है लाखों का मुनाफा। लेकिन आज के इस वीडियो में आपकी जो सबसे बड़ी शिकायत, दिक्कत है कि जो हमें चूज़ों को फीड देना ही आता नहीं है, इसलिए हमारे चूज़े वहाँ पर एक तो मर जाते हैं, नहीं तो फीड का खर्चा बहुत बढ़ जाता है। तो इसका समाधान क्या है दोस्तों, मैं आज के इस वीडियो के माध्यम से आपको यहाँ पर बताऊंगा। तो देखिए दोस्तों, पार्ट वन में पंद्रह से एक से पंद्रह दिन का देखा, पार्ट टू में पंद्रह से तीस दिन का देखा, पार्ट थ्री में हमने इकतीस से साठ दिनों का देखा। आज के इस वीडियो में इकसठ से लेकर नब्बे दिनों का यहाँ पर हम देख लेंगे। तो देखिए दोस्तों, सबसे महत्वपूर्ण बात की जानकारी दिए देता हूं कि आपकी मदद करने के लिए मैंने इंडियन मुर्गी पालन का व्हाट्सएप ग्रुप ओपन किया है। इस व्हाट्सएप ग्रुप की लिंक फिलहाल डिस्क्रिप्शन में दी गई है, वहां पर जाइए और इंडियन मुर्गी पालन के व्हाट्सएप ग्रुप में ऐड हो जाइए ताकि आपको हर एक जानकारी समय समय पर यहाँ पर मिलती रहेगी। तो देखिए दोस्तों, सबसे महत्वपूर्ण जानकारी देखिए कि इकसठ से लेकर नब्बे दिनों के दरमियान चूज़ों को आवश्यकता क्या होती है। तो इकसठ से लेकर नब्बे दिनों के दरमियान चूज़ा बढ़वार की परिस्थितियों में आता है। बढ़वार उसकी बहुत अच्छी होने के लिए हमें जो छोटे-छोटे चूज़े होते हैं, जो कि आप तीन माह के होने के लिए आगे बढ़ रहे होते हैं, यानी इकसठ से नब्बे दिनों के दरमियान के, तो उनको अभी शरीर को मजबूती देनी आवश्यक होती है, इसलिए उनको प्री स्टार्टर स्टार्टर देके कुछ फ़ायदा नहीं होता है। आपको इकसठ से नब्बे दिनों के दरमियान इन चूज़ों को फिनिशर शुरू करना है। लेकिन फिनिशर शुरू करने का मतलब है कि सौ प्रतिशत सभी तरीके से सिर्फ फिनिशर नहीं देना है। तो आपको दो प्रकार के मेथड बताता हूँ, जो आपको पसंद आए उस हिसाब से आप यहाँ पर काम कर सकते हो।
जो मैं ये फार्मूला बताऊंगा, ये फार्मूला सिर्फ बॉयलर मुर्गियों को छोड़ के किसी भी मुर्गियों को आप अपना सकते हो, यानी कि Kadaknath हो, सोनाली हो, RIR हो, डबल FG हो, उसके साथ B B three hundred, B B three eighty, यानी कि जो अलग अलग किस्म की ब्रीड है इन सभी में आप इसका इस्तेमाल कर सकते हो। और देसी मुर्गियों में तो सौ प्रतिशत आप इसका इस्तेमाल कर सकते हो, कोई भी दिक्कत की यहाँ पर बात नहीं है। तो देखिए दोस्तों, इकसठ से लेकर नब्बे दिनों के दरमियान आपकी जो छोटे-छोटे चूज़े हैं तीसरे माह में कितना फीड खाते हैं, उनकी शुरुआत होती है दोस्तों इकसठ दिन की पचास ग्राम से, तो एंड होता है सत्तर ग्राम के करीब, यानी कि तकरीबन एक किलो आठ सौ ग्राम यानी दो किलो के करीब करीब वह पूरे तीसरे माह में फीड कंज्यूम कर लेते हैं। ऐसी परिस्थितियों में आप जितना फीड दे रहे हो उस उसमें से बीस प्रतिशत आपको फिनिशर देना है, बाकी अस्सी प्रतिशत फीड आप कुछ भी दे सकते हो, यानी गेहूँ, ज्वार, चावल, बाजरा, मकाई, आटा, जो वेस्टेज मछली के पार्ट्स होते हो सकते हैं, सुक्कड़ है, हॉस्टल है, होटल, हॉस्टल, रेस्टोरेंट, जो सब्जी मंडी की मिलने वाली तरकारी एवं दूसरे जो वेस्टेज गोबर खाद है, सहजन की फलियाँ है, पत्ता है, फूल है, इन सभी का इस्तेमाल यहाँ पर आप कर सकते हो। यानी कि मेथी घास है, दशरथ घास है, नेपियर घास, इनका भी कोई इस्तेमाल करते हुए कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन सबसे महत्वपूर्ण जानकारी देता हूं कि आपको बीस ग्राम, बीस प्रतिशत इसका इस्तेमाल करना है। अब इसका इस्तेमाल करते हुए आपको एक बहुत बढ़िया तरीका बताता हूं कि दस किलो फीड बना रहे हैं आपको गेहूं, ज्वार, चावल, मकाई, बाजरा या आटा, तो उसमें आप क्या कीजिए, दो किलो यहाँ पर जो है फिनिशर मिला दीजिए, आपका काम यहाँ पर हो जाएगा। यानी आठ किलो दूसरा ले लीजिए, दो किलो ये ले लीजिए, यानी कि आपका दस किलो का फीड बहुत बढ़िया तरीके से तैयार हो जाएगा। तो इस माध्यम से इकसठ से नब्बे दिनों के दरमियान आपको फिनिशर का इस्तेमाल करना है। नहीं तो सामान्य तौर पर आप क्या कीजिए, आपको दूसरी सलाह देता हूँ कि कितना देना है। इससे अच्छा कि आपके पास समझो सौ चूज़े तीसरे माह को माह के हैं, तो प्रति चूज़ा बीस ग्राम, यानी कि सौ चूज़ों के लिए आप प्रतिदिन दो किलो के आसपास यहाँ पर दे सकते हो, जिससे फिनिशर देने के बाद उनकी हालत भी सुधर जाएंगी, बढ़ोतरी बढ़िया तरीके से हो जाएगी। और इस प्रकार से कैलकुलेटरी नियोजन जो होगा, हमारा नियंत्रण होगा, उस माध्यम से हमारी मुर्गी बहुत जल्दी अंडे पर और हमारी मुर्गी और मुर्गों का वजन बेहतर तरीके से बढ़ पाएगा। बहुत सीरियस पॉइंट नहीं है दोस्तों। और कोई कोई कहेगा कि हमारे यहाँ पर फिनिशर नहीं मिलता है, कोई दिक्कत नहीं है। आप ऐसी परिस्थितियों में तीस से चालीस ग्राम तक जो है आटे का इस्तेमाल भी यहाँ पर कर सकते हो। और एक महत्वपूर्ण आपको रिक्वेस्ट करता हूँ दोस्तों कि देखिए, अगर सर्दी और बरसात का मौसम हो तो ज़्यादा से ज़्यादा सूखा फीड दीजिए, और अगर गर्मियों का मौसम हो तो तब आप गीला फीड दीजिए। यानी कि वातावरण जैसा है उसके अपोजिट आप यदि फीड दोगे तो सौ प्रतिशत आपको इस व्यवसाय के माध्यम से होगा मुनाफा। क्यों? तो आपका फीड का खर्चा घटेगा और आपके चूज़ों का होगा सौ प्रतिशत यहाँ पर बढ़िया तरीके से पोषण।
तो दोस्तों, इस प्रकार से आपको चूज़ों का मैनेजमेंट करना है इकसठ से नब्बे दिनों के दरमियान, जिससे आपका फीड का खर्चा भी नहीं बढ़ेगा और आपका जो है दोस्तों मुर्गियों का पालन पोषण बढ़िया तरीके से होगा। और इस प्रकार से तैयार होने वाली जो पेरेंट्स बैच होगी दोस्तों, दिन दुगनी रात चौगनी आपकी प्रोग्रेस करने के लिए आपको मददगार साबित होगी। तो दोस्तों, यह कारगर वीडियो है, इसका इस्तेमाल कीजिए, लेकिन इस वीडियो का इस्तेमाल करते हुए आपको पिछले तीन वीडियो भी देखना ज़रूरी है। Part one, part two, part three, आज का था पार्ट फोर। इकसठ से नब्बे दिनों तक देसी मुर्गी एवं दूसरे सेमी देसी मुर्गियों को जो, जो चूज़े हैं उनको तीसरे माह में कौन सा, कितना और किस प्रकार से फीड देना चाहिए, इसकी सटीक जानकारी देने की मैंने पूरी कोशिश की है। ये कोशिश आपको अच्छी लगी होगी तो दोस्तों कमेंट सेक्शन में लिखकर भेजिए, कुछ शिकायतें होगी तो भी कमेंट सेक्शन में लिखकर भेज दीजिए। आपकी सेवा करने हेतु मैंने इंडियन मुर्गी पालन का व्हाट्सएप ग्रुप बना दिया है, जिससे मैं आपको वहां पर महत्वपूर्ण वीडियो समय समय पर भेजता रह सकूं। तो आपको इंडियन मुर्गी पालन इस व्हाट्सएप ग्रुप में ज्वाइन होने के लिए डिस्क्रिप्शन में लिंक दी गई है, उसको टच करके ज्वाइन हो जाइए। और सबसे महत्वपूर्ण दूसरी बात आपको बताए दिए देता हूँ कि देखिए, मैं ऑनलाइन मार्गदर्शन भी करता हूं, जिस माध्यम से भारतवर्ष में कितने बेरोजगार युवा युवती, दिव्यांग विकलांग व्यक्ति, वयस्कर आबादी के सदस्य आज मेरे साथ जुड़कर लाखों का मुनाफा प्राप्त कर रहे हैं, वह भी केवल पाँच सौ रुपये के मासिक शुल्क पर। आप भी पाँच सौ रुपये के मासिक शुल्क पर मेरा मार्गदर्शन पा सकते हो। मेरा मार्गदर्शन पाने के लिए आपको पाँच सौ रुपये का मासिक शुल्क देकर रजिस्ट्रेशन करना होगा। रजिस्ट्रेशन कहाँ पर करें तो चौरासी इक्कीस बयासी बासठ बासठ इस नंबर पर फ़ोन कर दीजिए और फ़ोन करने के बाद आपकी मेरे साथ बातचीत होगी, मैं पूरी तरीके से आपको समझाऊंगा। उसके बाद ठीक लगा तो जुड़ जाइए, नहीं तो छोड़ दीजिए। किसी पर भी कोई भी ज़बरदस्ती यहाँ पर सौ प्रतिशत नहीं है। लेकिन एक बात है कि जब तक सही मार्गदर्शन नहीं मिलेगा तब तक आगे बढ़ने का रास्ता नहीं मिलेगा। और पाँच सौ रुपये तो एक मुर्गी की कीमत है, पाँच सौ कहाँ पर नहीं जाते कि जिसमें आपको तीस दिनों तक मिलेगा अथक मार्गदर्शन। सोच कर देखिए, अगर अच्छा लगा तो जुड़ जाइए, नहीं तो छोड़ दीजिए। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो के बारे में आपके सवालात का कर रहा हूं इंतज़ार। आने वाले वीडियोस के माध्यम से दूंगा आपको जवाब। सवाल भेज दीजिए कमेंट सेक्शन में। यह वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक कर दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा किसान भाई और मुर्गी पालक भाइयों तक पहुंचाने के लिए शेयर कर दीजिए। शेयर करने के लिए आप personal WhatsApp number, WhatsApp group, Telegram group, Facebook, Instagram, Snapchat, इन सोशल मीडिया के साधनों का इस्तेमाल करते हुए लिंक को शेयर कर दीजिए। रहा होगा आपका सब्सक्राइब करना तो आप सभी किसान भाई और मुर्गी पालक भाइयों से हाथ जोड़कर अनुरोध करता हूं। दोस्तों, आप सभी को मैंने अपना माना है और मानता ही रहूँगा। यदि आप भी मुझे अपना और घर का सदस्य मानते हो तो कृपया सब्सक्राइब कर लीजिए। इसके लिए इस वीडियो के दाईं तरफ निचली साइड में आने के बाद दिखाई देने वाले लाल रंग के सब्सक्राइब के निशान को टच कर दीजिए। उसके बाद कलर चेंज हो जाएगा, बगल में एक घंटी आएंगी। इस घंटी को टच करते हुए ऑल इस नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिए ताकि आने वाला हर वीडियो आपको समय समय पर मिलता रहेगा।
तो दोस्तों, ऐसा ही एक नया वीडियो लेकर मैं आपका दोस्त उदय लाड आप सभी के चाहिते चैनल इंडियन मुर्गी पालन पर आपको मिलता रहूँगा। तब तक के लिए मेरे हर किसान भाई और मुर्गी पालक भाई का आज की वीडियो में तहे दिल से बहुत बहुत आभार।